A plus b ka hole square बराबर क्या होता है? आज की इस वीडियो में हम a plus b ka hole square बराबर क्या होता है ये बताएँगे और इसका सूत्र का निगमन भी करके बताएँगे कैसे ये आया। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। A plus b ka hole square बराबर होता है a square plus b square plus two a b, या फिर आप इनका क्रम चेंज करके पढ़ सकते हैं a square plus two a b plus b square. अब आइए बताते हैं इसका निगमन। पहले हम लिखेंगे एक कोष्ठक में a plus b और फिर एक कोष्ठक में लिख देंगे a plus b। ठीक, अगर हम इसको मान ले पूरे को x और इसको भी मान ले x, तो x इंटू एक्स बराबर क्या होता है, x square होता है। ये हम लोग जानते हैं, ये हमें पता है x गुणे x बराबर होता है एक्स स्क्वायर। तो उसी प्रकार ये भी लिखा गया है। ठीक, अब हमने इनको जो है दो दो बार लिख दिया है ताकि गुणा करने में आसानी हो। तो कैसे करते हैं, सबसे पहले हम a का गुणा इसके साथ करेंगे, फिर इसके साथ करेंगे, फिर b का गुणा इसके साथ करेंगे, फिर इसके साथ करेंगे। तो a का गुणा करते हैं, a का गुणा a, a के साथ होगा, a गुणे a, प्लस लगा है तो प्लस लगा देंगे, a गुणे b, अगर चाहें तो आप इनको कोष्ठक में भी कर सकते हैं। ठीक, अब आगे क्या लिखा गया है, प्लस लिखा है तो प्लस लिख देंगे, b का गुणा a से होगा तो a गुणे b लिखिए या b गुणे a, एक ही बात होती है, है ना। फिर उसके बाद इसको भी कोष्ठक में बंद कर लीजिए। अब b का गुणा b से होगा, ठीक, प्लस लगा है तो प्लस लगा देंगे, b का गुणा b से हो जाएगा। इस प्रकार हमने इसको सॉल्व कर लिया। अब इसको थोड़ा सा बारी बारी रख देते हैं। A गुणे a बराबर होता है a square plus a b, a गुणे b को आप ए बी भी लिख सकते हैं, plus a b plus b गुणे बी बराबर होता है बी स्क्वायर। ठीक, अब देखिए यहाँ एक ए बी लिखा है और ये भी एक ए बी, तो एक ए बी एक ए बी जुड़ के दो ए बी हो जाएँगे। तो यहाँ लिखेंगे a square plus two a b plus b square. देखिए जो हमने सूत्र बताया था वही ये निगमन भी आ गया है ना, a square plus two a b plus b square. ये हमने जो है बताया भी था कि ये सूत्र होता है क्या, काहे का, a plus b ka hole square का। ठीक, अब इसके अलावा आप क्रम चेंज करके ये भी लिख सकते हैं a square plus b square plus two a b, तो ये गलत नहीं होगा, केवल आपका ये क्रम चेंज हो जाएगा। ठीक, इस प्रकार सूत्र का निगमन करते हैं। I hope ये सूत्र आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों आपको अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।